लेकिन का आप जानते हैं कि नारल का तेल हमारी सेहत को किस हद तक नुकसान पहुंचा सकता है आपको सुनके रगीन नहीं हो रहा होगा क्योंकि नार्यल का तेल सीहत के साथ साथ बालों और तौचा के लिए लापकारी सिद होता है लेकिन यही सच है हाला कि अभी तक नार्यल के तेल पर किये गर रिसर्च में यही बात सामने आई कि नार्यल के तेल में भरपूर मातरा में बिटामिन्स मौजूद होते हैं जो आपके सेहत के साथ साथ आपके बालों के लिए भी फायदे मन साबित होते हैं जबकि आज तक हमें नारल के तेल की फाइदों के बारे में ही पता था लेकिन हाली में अमेरिका की एक उनिविस्टिटी ने नारल के तेल पर रिसर्च करने के बाद इस बात का खुला सक्किया कि नारल तेल का ज्यादा इस्तमाल आपके सेहत को काफी हद तक नुकसान के तेल को प्योर पौाइजन भी कहा जाता है आगे आपको बताते चलेकी नारल का तेल प्योर होने के साथ साथ काफी जहरीला भी होता है जो आपके सीहत को नुकसान पहुचाता है हाला कि इस रिशर्च के अनुजार इस बात का खुलासा हुआ कि नारिल तेल सबसे वर्ष्ट फूड है जिसे खाया जाता है क्योंकि ये saturated fatty acid से जादा तर बनता है जिससे सीधे चर्बी बनाने का खतरा पैदा करता है और इसके जादा इस्तमाल से LDL और wet cholesterol बढ़ता है बैतर होगा आप अब नारिल के तेल का सेवन कम कर दे नहीं तो नारिल तेल के सेवन से आप high BP cholesterol heart disease जैसी खतरनाग बिमारी के शिकार हो सकते हैं साथ ही इस रिपोल्ट के नुसार इस बात का भी खुलासा हुआ कि जब नारिल का तेल आलू, मुंगफली, केले, अंडा या अने कार्वो हाइडरेड या फिटी चीजों के साथ मिक्स होता है या फिर खाय जाता है तो इसका हमारे सरीर पर बहुत खतरनाग असर पड़ता ह हाला कि अगर आप इस तेल का कम मातरा में सेवन करते हैं तो आप स्वस्त रहते हैं जब कि अगर आप इस तेल का ज्यादा मातर में सेवन करते हैं तो आपकी सेहत पर इसका बहुत बुरा असर पड़ता है करहल डेक से नानी की रिपोर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और विक ओधर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्कुर्प राइडर, तो हम इस संपच रहे हैं